भाजपा सरकार ने खाने पीने की मिलावट रोकने के लिए ऐसी स्कीम निकाली है, ऐसा जुगाड़ निकाला है कि नासा वाले Yogi Adityanath के पीछे पीछे भाग रहे हैं कि गुरु हमको भी इस घटिया नुस्खे का फॉर्मूला बता दो। बिना किसी मेहनत, बिना किसी लागत, बिना किसी जांच के हम भी घर बैठे मिलावट खत्म कर देंगे। भाजपा की नस नस में ना जातिवाद और हिंदू मुसलमान भरा हुआ है। अभी कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री विधानसभा में खड़े होकर बेचारे यादव और मुसलमान लड़के का नाम लेकर जातिवाद कर रहे थे। उससे पहले कांवड़ के नाम पर हिंदू मुसलमान कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने चाबुक चलाई तब होश में आए। अब फिर से दुकानों पर नाम लिखने का आदेश जारी कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश में भाजपा सरकार ने कहा है कि अगर खाने पीने की चीजों में मिलावट रोकनी है तो दुकानों पर सारे दुकानदारों को अपना अपना नाम लिखवाना होगा। Yogi Adityanath को लगता है कि दुकानों पर नाम लिखने से मिलावट रुक जाएगी। आज तक दुनिया के किसी मुख्यमंत्री को मिलावट रोकने का इससे घटिया आइडिया नहीं सूझा होगा। भैया भैया दुकान पर नाम लिखने से मिलावट नहीं रुकती, राजा के जागते रहने से मिलावट रुकती है। राजा चादर तान कर सोएगा तो राज्य में अराजकता ही फैलती है ना। दुकानों पर नाम लिखने से जातिवाद और धार्मिक भेदभाव बढ़ता है। उत्तर प्रदेश में खाने पीने की दुकानों, ढाबों, होटल्स, रेस्टोरेंट्स पर अब मालिक और मैनेजर का नाम लिखना जरूरी होगा। कहते हैं कि इससे खाने पीने की चीजों में मानव अपशिष्ट, गंदी चीजों की मिलावट करने वालों के खिलाफ कठोर कार्रवाई की जा सकेगी। दोस्तों, अब अगर आप मान लीजिए मान लीजिए कि किसी रेस्टोरेंट का नाम गंगा ढाबा है, तो क्या अब तक योगी सरकार इतनी बेवकूफ और इतनी बुद्धिहीन थी कि मिलावट की दशा में गंगा नदी पर कार्रवाई करने के लिए चली जाती होगी? नहीं ना, कार्रवाई तो ढाबे के मालिक पर ही होती होगी ना। फौजी ढाबे वाले ने अगर कुछ गलत किया तो भारतीय फौज के खिलाफ कार्रवाई थोड़ी ना हो जाएगी, उसके मालिक के ना खिलाफ कार्रवाई होगी। तो फिर ढाबे और दुकानों पर मालिकों के नाम लिखने से मिलावट कैसे रुक जाएगी भाई? नहीं रुकेगी, मिलावट रुकेगी सख्त शासन से। लेकिन योगी सरकार दुकानों पर नाम लिखवाकर सीधे तौर पर हिंदू मुसलमान करने की कोशिश कर रहे हैं। दुनिया सुधर गई, दुनिया हाईटेक हो गई, मठ से निकलकर योगी भी मुख्यमंत्री बन गए, लेकिन भाजपा की हिंदू मुसलमान वाली पॉलिसी वही की वही है। जनता इस हिंदू मुसलमान वाले इस फॉर्मूले से ऊब चुकी है। अरे 2024 में इसका रिजल्ट भी दिख चुका है, लेकिन भाजपा के पास हिंदू मुसलमान के अलावा दूसरी कोई बात भी नहीं है। बात करने के लिए कभी नमाज, कभी हनुमान चालीसा, कभी लाउड स्पीकर, कभी बुर्का, कभी तीन तलाक, कभी सीएए, कभी एनआरसी, कभी टोपा, कभी टीका, कभी दिवाली, कभी रमजान, कभी श्मशान, कभी कब्रिस्तान, कभी गीता, कभी कुरान, ले दे के करके इनके पास सिर्फ हिंदू मुसलमान। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, चलते हैं, नमस्कार, जय हिंद।
आम जनता तक माइक पहुंचाने वाली देश की पहली महिला पब्लिक रिपोर्टर pragya mishra जी एक ब्रेक के बाद सड़कों पर दोबारा लौट रही हैं। जल्द शुरू होने जा रहा है सरल, संपूर्ण, सच्चे शो Cutting Chai का सीजन टू।